नमस्कार अमरुजाला.com पर आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ आदर्श ज्या और मेरे साथ मौजूद है अमरुजाला डिजिल के संपादक जदीब कार्निक जी और इस वक्त हम दोनों आपके साथ जुड़े हैं बहुत बड़ी खबर पर बात करने के लिए देखें बंगाल में डॉक्टर बेटी के रेप और हत्या के बाद से जो माहौल बना हुआ है जिस तरीके से लोगों में नाराजगी है उस पर जिस तरीके से सियासी बवाल भी देखने को मिल रहा है वो तो तमाम सवाल अमरुजाला.com पर हम आप तक पहुचाई रहे थे लेकिन अब इस पूरे घटना क्रम पर राश्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू ने एक चिठी लिखी चिठी का शीर्चक ही आपको चौका देगा एनफ इस एनफ हलाकि इस चिठी के बाद भी और चिठी के पहले भी लगातार पश्यमंगाल के सरकार वुखिमंतरी मम्ताब एनरजी लगातार कड़े तेवर दिखाती रही आज जब वो चातर परिशद में पहुची तो वहां से उन्होंने धंकी दे दी बीजेपी पर ठीक है उनकी और बीजेपी की राजनेती अपने अपनी जगा है लेकिन राश्ट्रोपती जो सवाल उठा रही है वो बड़ा एहम हो जाता है इतने सवाल इस चिठी में भी खड़े हुए है और हम लोग तो पूछी रहे हैं कैसे देखें इस चिठी को माने कैसे समझें इसके बहुत महत्पूर्ण है आदर्शी चिठी और इसमें सवाल सबसे बड़ा यही है कि जब देश की सबसे बड़ी अदालत इसका सोता संग्यान लेती है देश के सबसे बड़े समयधानिक पत्से इतनी बड़ी आवाज आती है इस तरह की चिठी लिखे जाती है तो समझ में आता है कि मामला केवल आप सड़कों पर होने वाले प्रदरशन तक यह डॉक्टरों के धरने तक सीमित नहीं है इसमें मुझे लगता है कि बड़ा राजनीतिक संकट भी आहट देता है वा दिखाई दे रहा है आप जिस तरह विशारा कर रहे हैं बिल्कुल ठीक है क्या हम बंगाल में कोई बड़ा राजनीतिक फेर बदल तबदीली देख सकते हैं मुझे लगता है ऐसा कुछ होने की सम इंकान तो नहीं है हाला कि हम कोई स्पेकुलेट नहीं कर रहे हैं लेकिन इस तरह से इन मामलों में राश्पती का दखल बहुत कम देखा गया है राश्पती स्वयम एक महिला है राश्पती उस दर्द से आहत है जो हमने हिंदी में बताए कि उन्होंने कहा बस बहुत हो रुक्षा से इस देश में पूरे महिला अपराधों से जोड़ा है और राश्पती की तरफ से इस तरह की चिठी आना इस तरह के कड़े संदेश का जाना निश्चित तोर पर केवल एक संदेश तक सीमित नहीं है क्या हम भंगाल में किसी तरह के सम्वेधानिक स्थिति को द दबाओ राश्पती की चिठी के मध्यम से दबाओ क्योंकि आप देखी कि वहां एक अजीब तरह की स्थिति है ममताब एनर जी मुख्यमंदरी की कूरसी पर बैटी है ममताब एनर जी चाहती है कि समस्य अहल हो जाए तो आपको किसने रोका पहले बार जब घटना आपके सा करने से आपको किसने रोका क्राइम सीन के साथ हुई छेड़चाड को लेकर पुलिस को फटकार लगाने से आपको किसने रोका अगर मैं जो बेटी है वहां पर जो दुश्करम का शिकार हो गई विचारी पीडिता उसके परीजनों को धाई तीन घंटे तक मिलने नहीं दिय ब्लेक्त आज गया उसको लेकर प्रशासन से जवाब तलाब करने से लेकर आपको किसने रोका जो सामान्य कानूनी प्रक्रिया है और चित्थी लिखके प्रधान मंतरी को एक राश्च्पति की इसके बारक्स में ममता बेंड़ जी की चिथी को रखता वो चिथी लिखकर प पतकाल मंजूरी दे और राजपाल मंजूरी देंगे तो हम धरने पेड़ जाएंगे आप कोई भी कानून लिया है फासी पे लटका दो दस देन के अंदर एक बात बताईए जो कानून है आदर्श कानून क्या कहता है कि अगर कोई भी जगन्य इस तरह का हत्याकांड हो जाता यह कानून नहीं था के देश में सिर्फ कानून बणा दिनने से तो नहीं कुछ नहीं होगा कानून पहले पी बंते रहे लगातार बंते रहे इससी में जो सवाल लोग थे वो भी सड़कों पर उत्रे हुए थे इतनी नाराज़गी थी लेकिन एक चीज़ मैं आप से समझना चाहूंगा राश्टोपती की चिठी तो जो है वो अपने दर्शों को हम दिपखा भी रहें लेकिन आज जब मंतबर जी शातर पर इशद में बोल रही थी क्या उ हमले में आधर्श में जरूर कहूंगा कि वो मुख्यमंत्री के पद पर बैठी हुई है और उनको थोड़ा अधिक जवाब देही के साथ अपनी बात रखनी चाहिए देश के अलग लग जगों पर आग लग जाएगी यह उसी तरह के बयाने जब कहा जाता है कि धारा 370 नहीं है क्या होता है कि जब आप घिर जाते हो तो एक अंग्रेजी में जो कहावत है जैसे राश्कती ने कहा इनफ इस इनफ वैसे एक और होती है कि अटैक इस दिबेस्ट डिफेंस ऑफेंस इस दिबेस्ट डिफेंस मतलब अगर आपको बचाव करना अपना तो आप एक मुख्यमंद्री को समय में आ जाता है कि है मिसेंडलिंग हो गई केस गलत तरीके से हैंडल हो गया तो डैमेज कंट्रोल के बोर्ड में चला जाता है व्यक्ति उनको इतनी बड़ी उसकी राजनीतिक परणीती होगी शायद इसका हैसास नहीं था और जब हुआ दरसलकों का फायदा उठाकर भापना कमजोरी को और मौके का फायदा उठाकर अपने अस्त्र शस्त्र तेज कर देना वो भारतिय जनता पार्टी जो खार खाई हुई है विदानसभा चुनाओं में 18 सीट से आगे पहुँचकर मतलब कोशिच कर रहे थे वो कि उससे आगे कैसे जाए और लोकसवा में जब उनको वापिस जटका लग गया पिछले लोकसवा से बुरा प्रतरशन हो गया जिन लोगों को तोड़ तोड़कर अपने पाले में लाए थे वो सारे बाबुल सुप्रियों और दूसरे अन्य तमाम लोग वापिस पाले बदल बदल कर चले गए क्यों सरकार है तो राज्य में होने वाली घटनाओं का किसी तरह की उठापटक की स्थिति का लाब उठा कर सरकार को विचलित करने का या सरकार को विस्थापित करने का या सरकार को हटाने का प्रेत्न होता रहा है कोई नया नहीं कॉंग्रेस के राज्य में भी होता रहा आजाद तौर में भाजपा सरकार जो लोगसभाद चुनाओं के जख्मों को अभी पूरी तरह से सहला भी नहीं पाई है उसमें अगर बंगाल में उनको इस तरह की घटना नहीं मौका दिया है तो अपनी राजनीती कर रहे हैं घटना बड़ी है घटना जगन्य है जैसे निर्भया का पर जो दर्ज होते हैं तो वैसे में जब एक कोई केस बड़ा होता है तो सारे लोग उस आवाज के पीछे इसलिए खड़े होते हैं कि भाई हम कहीं तो लड़ें कमजोर को कहीं शक्ती दिखाई दे वो व्यक्ति जिसके साथ गाओं देहात में उसके परिजन के साथ बेटी परिशानी अपने तनाओं को उसमें जोड़ देता है इसलिए कई बार इस तरह की आवाजें जादा बड़ी हो जाती है अब सीबियाई जाच कर रही है तो विपक्ष में वहाँ पर बीजेपी है ठीक है बीजेपी के लिए एक बड़ा मौका जरूर है लेकिन क्या अभी थ जाच कर रही है ना तो थोड़ा इंतजार होता सीबियाई किसी एक फोस नतीजे पर पहुंचती अभी तो एक स्टेटस रेपोर्ट बर दी है तो पूरी जाच जारी है यह आपका सवाल महतपूर ने आदर्श और यह बात ममता बेनर जी ने भी बहुत मजबूत है कि चलो पशुरुआत में जो कुछ भी हुआ अब पिछले इतने 15 दिनों से तो सीबियाई के पास से मामला और सीबियाई ने फिर क्या कर लिया हमारी पुलिस ने गलत किया तो क्या सीबिया ने सारा मामला सुल्जा लिया लेकिन इसमें आप जो बात कह रहे हैं कि भाजपा को रु कि अपनी तल्वार गुमाएगी और अचानक से जो चीजें बंगाल पुलिस को नहीं मिल रही थी उनको मिलने लग जाएगी यह अगर सबूतों के साथ च्छाड हो चुकी तो सबूत जिंदा हो जाएंगे जो मुख्या रोपी है उसका पॉलिग्राफ हो चुका और उसमें काई संसनी के खुला से उस रात उसने पॉन देखा गल्फ्रेंट से बात की रेड लाइट एरिया में चला गया तो यह भी बड़ी जो उद्गाटन उसमें से निकल के सामने आ रहे हैं और वह बड़े संसनी खेज हैं लेकिन क्या इसके तार अन्य लोगों तक पहुंच रह अब तरीके से निकल करने हैं यह बड़ी हैं बात करें लेकिन इस पर जो राजनेती हो रहे हैं राजनेती पर फोकस इसले कर रहा हूं कि एक तो वह राजनेती हम देख रहे तो जो कोलकाता से लेकर दिल्ली तक अब उसके बाद यह राश्ट्रुपती की चिठी ममता बैनर जी का नाम नहीं सरकार का नाम नहीं प्रशासन विवस्था सब का नाम तो उस सूरत में यह क्या एक नए हथियार के तौर पर इस्तवाल हो सकता है या एक ऐसा दबाव बनाने की कोशच कि अब भी अगर सिस्टम नहीं संबला या नहीं सुधार पाए तो शायद आगे तो शिलसलेवार तरीकी से अगर घटना को देखें तो लगातार डॉक्टर सटकूम पर थे दॉक्र देजभर में प्रदेशन कर रहें तेजभर के जो डॉक्टर थे वह सुप्रीम पोर्ट के आवान पर वापिस काम पर लोट गए थे लेकिन कलकता के रॉक्ता के डॉक्त अभी भी डटे वे लेकिन उसमें से भी कुछ दॉक्टर काम पर चले गए तो ऐसे में जो आग ठंडी होने लगे और जिसका इसकी दिल्चस्पी साग को जलाय रखने में होती है वो कोशिच करता है कि कैसे आग में थोड़ा और गी पड़े कैसे लगडियां और लखी रख करने का है वो बाबा कौन से आश्रम में अराम कर रहे है इतनी सेकड़ों जाने चलेगी ऐसी जाने इनकी गिंती पूरी नहीं पर लोग खेतों में से ट्रालियों में डाल खाना पोटिया हूं है वो पूरी घटना का है उसकी जांच का है हम ही लोग इतना हनामा किये थे दॉलसां किरी दर् करता है बनार वह सब uéरे यह как यह बखरे करता है धसको फिला यह एंपकर कर दिया यह और जिसने कटा आप किया है उसकी कोशिश होती है कि इस तरह के मामले में कुछ्टन नियापन बना रहरी तो सबसे पहले स्रवोच नयाले के दखल रहा पूरे देश में वह काम पर लोटे कि उन्होंने यह भी कहा कि डॉक्टरों का अरताल पर बने रहना ठीक नहीं है अगर डॉक्टर सड़कों पर रहेंगे तो मरीज जो अस्टाल में दम तोड़ रहें वह एक जगन अपरयाद को चुक पाने के मामले में दूसरा अपराद हो पर फिर चात्र सड़कों पर आगे यह भी कहा जा रहा है ममता बेनर जीन ने तो खुल कि आरूप लगाएंगी जो चात्र सड़कों पर आएं वह भाजपा के उकसावे पर रहे हैं और रही है और गोले अनको रोका गया तो वह भी पूरी राजनीती है कुछ लोगों की दि चस्पी रहेगी कि मुद्दा दब जाए और आम जंता जो पीडित है जो उसके पीडिता के परिजन है उनकी सबसे बड़ी रुची इस बात में है कि पीडिता को न्याय मिले जिसने इस जगन अपराद को अंजाम दिया है उसको ना केवल फांसी के तक तक जो ममताव इनर्ज कि कह रही हैं पहुंचाय जाए बल्कि अपराद हो जाने के बाद उसको छुपाने में जो लोग लगे रहे हैं अदर्श मैं एक पत्रकार के नाते चाहता हूं कि उनको सजा मिले सब अपनी रोटी सेक रहे हैं कोई इस आख को जलाने में लगा रहेगा और इस सब में नयाय साथ हजार पुलिस कर्मी लगा दिये गए कि नबना बिल्डिंग तक ना पहुंच पाएं 2021 में भी चात्रों की तरफ से नबना मार्च का अहवान किया गया था तब भी कुछ ऐसी तस्वीर हमने देखी थी मंता बैनर जी जो खुद आंदोलन की राजनिती करके सब का विरो बहुत ही दिल्चस्प विरोधाबास की तरफ आपने इशारा किया है अदर्ष वो ममता बैनर जी जिनके एमबिसेडर कार के बोनट पर चड़कर विरोध प्रसेशन करते हुए चित्र वाइरल हुए थे उस जमाने का वाइरल छब्द नहीं हुआ करता था पर चित्र वाइ जो सोनिय गांदी से मदवेत हुए तो उन्होंने अपनी तरुनमुल कॉंग्रेस बना ली लेकिन वो इसी तरह की छातर राजनीती से विद्रोगी राजनीती से आकरमक तेवरों से और न्याय के लिए लड़ते हुए राजनीती में आई और उनको करीब से जानने वाले कई लोगों के बयान अगर आप पिछले 10-15 दिनों में देखें आता सभी इस बात से दुखी हैं और यहीं पर आकर कई बार जो नेता है वो गल्ती कर जाते हैं वो न्याय और न्याय में अंतर करना भूल जाते हैं उनको अपनी कुर्सी और सत्ता का मोह और दूसरी अन्य चीज करनें उनको आने दीजिए में मुख्यमंतरी हदार भी आ रहे हैं तो कुछ बाहर रुख जाया हैं मेरे साथ सचिवाले में बठे उनको इंटलिजेंस रिपोर्ट ही मिल गई थी कि यह सब कुछ बड़ा करने वाले उकसाया हुआ है आपने बिलकुल ठीका अगर उकसाई रही होती समाल चुकी होती शायद ममता बेनर जी उस ममता बेनर जी वाले अपने व्यक्तितों से कहीं दूर चली गई हैं जहां से वो निकली हम एक उम्मीद ही करते हैं कि उनके अंदर वह ममता बेनर जी जिंदार है जहां पर वह अन्याय से लड़ते हुए अपनी इस बहुत पीछे नहीं जाता हूं निर्भया से सबको जोडता हूं बहुत सारी घटना है उसके बाद होती रही है आकड़े अभी आपने खुद बताए कि भार गंटे में क्या इस्तिती है हमारे देश में जिम्मेदारी क्या केवल किसी एक राज में हम अपने खास कारक्रम ख आती कॉंग्रेस वहां फायदा उठाती है यह परिस्ति कब खत्म होती नजर आ रही है यह हमारी राजनिती की भेट यह परिस्ति चड़ी रही है ऐसा हो गई नहीं क्योंकि हर बार लगता है कि शायद एक सुर में हमारे नेता हमारी पार्टिकल पार्टियां खड़ी हो और जो बार बार आप कहते हैं कड़ा कानून बनाओ मैं कहते हैं कड़ा कानून बनाओ तो उसकी जगह कुछ ऐसा हो कि सब मिलकर एक परिस्तिती पर आए और एक जैसी चीजों का पालन होई इस केस में इस तरह के सबसे नाराजी है और रहेगी इस सिलेक्टिव अप्रोच के का कारण ही ऐसा होता है कि इस तरह के दुशकर्म इस तरह के अपराद पनपते रहते हैं राजनीती होती है जिसका स्वार्थ सद्ना उस्द जाता है नयाय कहीं दूर सिसकता हुआ खड़ा रह जाता है आप देखिए कि सब कुछ वा निर्भेया कांड के बाद फास्ट्रेक को जिन्दगी चली गई तमाम उसको बचाने की कोशिशें बेकार हुई उसके साथ जिस तरह का जगन्य कांड भी हुआ चलती वसमें उसकी एक हंस्ती मुस्करारती जिन्दगी खत्म हो गई कुछ लोगों के वहशीपन की वज़े से और उसमें माइनर वाले पे भी खुब ब पहस होगी कानून की परिभाषा पर विचार होगा उसके एक्जिक्यूशन पर क्योंकि कानून का कोई इशू ही नहीं था कानून की जिसंतरा धग्जी उड़ती हुए हम ने देखी इसलिए तो फिर विश्वास की उड़ता है लोग पुलिस्थाने में जाने से क्यों डरत पॉलिटिकल विल भी नहीं है और एडिमिस्ट्रेटिव भी नहीं है और दोनों मिलकर जो खेल करते हैं उसी की वज़े से जनता नाराज होती है आपने जो सवाल किया और हमने खबरों के खिलाली में जो बात की दिया धर्श हम भारत देश के नागरिक के रूप में जनता के और एक पत्रकार के रूप में उस दिन को देखना चाहेंगे जब इस तरह के जगन नहत्या काने का पक्ष के विपक्ष के सारे लोग एक साथ सरक्त पड़े होंगे और कहेंगे कि हम आपसे वोट बांगने बाद में आएंगे हम दलगत राजनीती बाद में करेंगे सबसे इस तरह के दरिंदों को निटाएंगे ममता दी आप इस तरह के दरिंदों को सजा दीजिए आप किसी को मत चुपाईए केंदर से क्या मदद चाहिए हम देंगे वहीं भारती जनता पार्टी के शीर्ष नेतरत्व के लोग खड़े हों वहीं लेडर ऑफ और अफुजिशन को लेकर दलगत राजनीती नहीं होगी तब यह दरिंदे ना इनकी रूह काम उठेगी और इस तरह का काम करकि भाई इस मामले में राजनीती नहीं चलती इसमें कोई पहुंच पकड़ नहीं चलती इसमें रसूप नहीं चलता इसमें नहीं बच पाएंगे यह नहीं करना है हम लोग देखते हैं पुलिस वाला खड़ा है तो हम रेड लाइट टॉस नहीं करते हैं जलाल बत्ती पर रुख जाते हैं सिगनल पर वो पुलिस वाला नहीं खड़ा हो तो हम निकल जाते हैं तो हमको आदत लगी हुई है डंडा पड़ेगा तो काम करेगा तो नहीं करेगा ऐसे में व्यक्ति को अगर ये मालूम पड़ेगा, कि यहाँ पर दलगत भावना से उठकर काम होता है, वो दिन देखने के लिए हम लोग तरस रहे हैं, क्यों नहीं ऐसा हो सकता कि इस घटना के बाद, बजाए कि इस तरह के विरोध प्रदर्शिम के, सारे नेता, वहाँ खड़े हों बंगाल के उस चौक पर, और वो कहें कि हम सब मिलकर ये शपत लेते हैं, कि इस दरिंदे को हम सज़ा दिलवाएंगे, और इसके साथ कोई अगर शामिल था उस चड़े अंत्र में, उसको भी समिल लेता है, तो फिर बात खतम, अब देखते हैं, यह हो पाता है कि नहीं हो पाता है, लेकिन फिलाल सबसे बड़ी बात ये है, कि राश्रोपती दुराबदी मुर्मू की जो चिट्टी है, इससे बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं, और इसका संदेश का है, वही जानने समझ ले कि हम पूशिच कर रहे हैं, पड़ गई, और ऐसी टिपनी जो वाकई शर्मसार करने वाली थी, मामला भले CBI के पास है, लेकिन प्राइमाफ इसी जो चीजें, जो पूरा फॉरंसिक एविडेंस वहाँ पर जिस तरीके से होना चाहिए था, उसमें बहुत कुछ बदलाव हो गया, क्योंकि बगल की दीवार तोड़ दी गई, इसलिए इतने सारे सवाल ममता बनरजी की सरकार से हो रहे हैं, और इसलिए गुसा चात्रों में है, इसलिए गुसा तमाम लोगों में है, और इसलिए हैं भी समझने की कोशिश कर रहे थे, कि जब राश्टरपती चिठ्ठी लिखती हैं, तो उसके मायने क्या होते हैं, क्या इसको कड़ा संदेश माना जाएगा, क्या ममता बनरजी की सरकार भी इसको कड़ा संदेश मानेगी, या इसके जरीए भी कुछ और राश्टरपती संदेश देने के कोशिश हो रही है, बहुत जल्द सब कुछ साफ हो जाएगा, और वो भी अमरोजला.com पर आपके सामने रखेंगे, बहुत धन्यवाद जदीब जीए अपका अमरे साथ जुलने के लिए, पूरी चर्चा में भाग लेने के लिए,